हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी कापके अपने चनल्ल मौडरन इस्टेडी में आज हम लोग फिर से क्लास आयंत के मैच का जो चेप्टर है 14.4 के कोश्चन एक कोहल करने जा रहे है जैसा कि कोश्चन में कर रहा है कि एक टीम ने फुटबाल के मैच में निमलिकित गोल किये एक टीम थी पहले एटेंड में दो गोल दूसरे अटेंड में तीन गोल चार गोल पाच गोल सुन गोल कोली ने गर पाई एक गोल तीन गोल त माध्यक और बहुलक याद कीजिए ऐसा कि हमने यहां पर लिख दिया है पहले से कि माध्य बराबर होता है कुल पदूका योग बठा आकनों की संख्या और माध्यक बराबर होता है इसां है probSON के यह साम है दसना इसलिए हम लिखे हैं यहां पर बहुलक बरावर जो अंक अधिक बार दिखाए पड़े तो पहले तो माध्य माध्यक बहुलक निकालने से पहले हम लिखते हैं इन आकणों को आरोही करम में लिखेंगे इसमें सब्सक्राइब सुन इसके बाद एक उसके बाद दो तीन एक दो तीन चार बार है एक दो तीन चार बार उसके बाद चार दो बार है उसके बाद पांच है एक बार यहां हमारे कितना हो गए यहां हमारे दस अंक हो गए हमको मात दें निकालना है तो हम क्या लिखेंगे यहां माद लिवर बता है खुल पद ओ यह जितना है आव सुन टो तीन चार उनका योग कर लेना जोड लेना है सुन योग भिवनिघें सतीर मेरे चार प्लस तीन प्लस तीन प्लस चौर प्लस पांच फिर इई सीरे से एक है है दो है तीन है चार है पाँच है छे शेस दस आक्डे है ना दिये गए इनका यहीं लिखना है दस नहीं कि यहां न हमको लिखना है यहां दस हम जोड़ेंगे सभी को तो हमारा आएगा यहां आएगा कितना 28 28 बटा 10 हम 10 ते 28 में अगर भाग देंगे तो हमारा आएगा 2.8 इसका हमारा माध्य क्या है 2.1 अब क्या निकलना है माध्यक माध्यक निकालने के लिए हमारे पास सम है तो हमारा फार्वूला क्या होता है यहां हमारा माध्यक क्या निकलने कि लिए होता है यहां हमारे जितनी हमारे आकड़ें है यहां हम दस लिखेंगे उसके बटा 2 प्लस एक दो में तस्ते भाग करेंगे तुमारा आएगा 5 और 5 प्लस 6 यारा छेवाँ पद हमारा कौन सा है यारी कि छाठवा नंबर पर जो हमारा है वो है आरोह करम में लिखने के बाद सब क्या आता है आरोह करम में लिखना अधिया बस्तक होता है यहां एक दो तीन चारव पांच छे छटे वह पहं को दिखाई पड़े इस वाकर में हमको सबसे बार हमको दिखाई दे रहा है कितना त्री यानिकि तीन हमको बहुत अधिक बार दिखाई पड़ रहा है तो यह हमारा बहुलक क्या होगा बहुलक बराबर हमारा क्या होगा 3 यह होगा हमारा एंसर दोस्तों पहला हमारा माध्ध निकल गया 2.8 माध्ध निकल गया हमारा 3 उसके बाद हमारा बहुलक जो निकल गया बहुलक बहुलक हमारा क्या निकल गया 3 दोस्तों यह रहे हमारे तीनों के एंसर जो की 14.4K questions question एक में से थे दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो like करें share करें और हमारे चानल को आप subscribe कर लें क्योंकि हमारे चानल को subscribe करेंगे तो पूरा 9th हम कबर किये हुए है इससे आपको किसी भी question का वीडियो तुरंत मिल सकेगा दोस्तों अगर वीडियो का देखने के लिए